Hello and welcome to my channel thephenomenalenglishwithsuman. आज लेके आ गया हूँ मैं एक अमेजिंग लेसन जो है Household chores, यानी कि घर के काम के बारे में। सो, जो भी काम हम घर पे करते हैं नॉर्मली तो उसे Household chores कहा जाता है। हम्म, झाड़ू कटका से लेकर बर्तन धोने तक या फिर पेड़ पौधों को पानी देने तक, ये सारे ही काम होते हैं क्या, Household chores. हम्म, स्पेलिंग याद रखिएगा कैसे कहा जाता है, Household chores, कोट्स नहीं चोर्स, ठीक है। सो Household chores. सो देख लेते हैं क्या क्या काम हमें करना पड़ता है नॉर्मली घर पे और उसे English में कैसे कहा जाता है, क्योंकि ज़्यादातर होता है कि ये जो छोटे छोटे काम है ना, इसे English में बोलने में हमें तकलीफ़ें आती हैं, तो आज हम सीख लेंगे once and for all. So पहला है, अगर आप सुबह मान लीजिए नींद से उठे और आपको क्या है, बिस्तर को ठीक करना है, है ना। हम बिस्तर को एकदम नीट एंड क्लीन तरीके से रखते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, बहुत ही सिंपल से English है, वो है make the bed. Make the bed, बहुत ही सिंपल। हम्म, make the bed मतलब बिस्तर को ठीक तरीके से रखना। अगर बिस्तर बनाना भी हो, मतलब मान लीजिए सोने से पहले मुझे बिस्तर ठीक तरीके से लगाना है, तो उसे भी हम make the bed ही कहेंगे। सोने से पहले, सोने के बाद, दोनों time make the bed. So I make my bed myself before I go to bed, है ना। काम का चीज़ बहुत ही सिंपल सा छोटा सा एक्शन है, हम्म, बिस्तर को ठीक करना। पर कभी-कभी English में बोलने में हमें तकलीफें हो जाती हैं, तो हमने झट से सीख लिया कैसे कहते हैं make the bed. फिर आ गया झाड़ू। हम्म, हमारे फुल फ्लोर को, हमारे घर को हमें झाड़ू से you know साफ़ करना पड़ता है ना, तो स्वीप करना पड़ता है। इसे क्या कहते हैं, sweep up, sweep up the floor. देखिए, we sweep up the floor every day, right. Moving on, अभी स्वीप के बाद क्या करना है, पोंछना भी पड़ता है ना फ्लोर को, तो उसे कहते हैं मॉप, मॉप द फ्लोर, है ना, mopping. So I mop the floor, right, mopping हो गया। और ये जो चीज़ से मॉपिंग किया जाता है इसे भी मॉप ही कहा जाता है, एम ओ पी। हम्म, तो mop, we mop the floor. Moving on to the next. अभी बर्तन जमा हो गए, मान लीजिए कि खाने पीना, खाना पीना हो गया है, बर्तन जमा हो गया है, तो क्या करना है, डिश को धोना है। तो दो चीज़ें हम कह सकते हैं, नॉर्मली वॉश द डिशेस हम कह ही सकते हैं, वॉश द डिश, पर ज़्यादातर नेटिव, अ, देशों में वो कहते हैं do the dish, I need to do my dish, इसका मतलब भी बर्तन धोना ही है, पर हाँ, do the dish not make. Make नहीं कह सकते। मेक द डिश मतलब खाना पकाना हो जाएगा, do the dish मतलब बर्तन धोना। So I do my dishes daily at night after dinner. तो मैं रात को ही अपने जो बर्तन है एकदम साफ करके रखता हूँ, है ना। I do my dishes daily at night after dinner. So do the dish not make, या फिर वॉश the dish हम कह सकते हैं। मूविंग ऑन, फिर है कपड़े धोने की बारी। कपड़े दो तरीके से धोआ जाता है नॉर्मल। एक तो है पानी से, नॉर्मली पानी से अगर आपने कपड़े को साफ़ कर लिया, धो लिया, तो उसे कहता है रिंस, मतलब बिना डिटर्जेंट यूज़ किया रिंस। अगर हम डिटर्जेंट यूज़ करेंगे तो उसे कहा जाएगा वॉश। सो दो चीज़ें हो सकती हैं। We rinse our own clothes daily, हम जो भी पहनते हैं ज़्यादातर हम पानी से धो लेते हैं हर रोज़। हम्म, हर रोज़ डिटर्जेंट शायद ही हम यूज़ ना करें, और जब यूज़ करते हैं डिटर्जेंट उसे कहा जाता है we wash our clothes, right. Moving on, अब है कपड़े सुखाने की बारी। हम्म, तो कपड़े जब हम सुखाते हैं we dry up the clothes हम कह सकते हैं। क्या कहेंगे? ड्राई अप। अभी दो तरीके से हो सकता है, dry up the clothes in the sun या फिर dry up the clothes in the machine. Automatically हम वॉशिंग मशीन में भी कपड़े सुखा के, हम्म, अंदर कपड़े सुखा के एकदम से बाहर ले सकते हैं, तो इसे हम ड्राई अप ही कहेंगे, आइदर इन द सन और in the machine. Okay, moving on. अभी कपड़े को इस्त्री भी तो करना है, प्रेस या फिर आयन कहा जाता है, प्रेस या फिर iron, right. I press the clothes और I iron the clothes. Moving on. अभी क्या होता है, कभी-कभी हमारे घर में जो फर्नीचर्स वगैरह होते हैं उनमें ना धूल जम जाता है, डस्ट, तो उसे डस्टिंग कहा जाता है। So we dust the room या फिर डस्ट द फर्नीचर हम कह सकते हैं। That's how it is. So we dust the room and furniture every month. Moving on. Cobweb. अभी कॉबवेब क्या है? हमारे घर में कभी-कभी मकड़ी के जाले पड़ जाते हैं ना, घर के कॉर्नर्स में, पिलर पे, तो इसे कहा जाता है clean the cobweb. Cobweb का मतलब मकड़ी के जाले होते हैं। We clean the cobweb, right. Next is, जब हम घर में पूजा करते हैं, हर एक तो देखा ही होगा घर में आ, कम से कम एक या दो बार घर में पूजा करना होता है हमारे आ, सभी के रिलीजन में शायद। तो उसे क्या कहा जाता है? Offer the prayer. We offer the prayer, prayer offer करना कहा जाता है, right. We offer the prayer daily. Moving on. अभी गार्बेज को ठीक जगह रखना या फिर फेंकना, ये भी एक काम है। इसे कहा, क्या कहा जाता है? डिस्पोज।
Right, we dispose the garbage, है ना, काम की चीज़। नेक्स्ट वन, अभी पेड़ पौधों को पानी भी तो देना होता है, उसे क्या किया जाता है? Water the plant, right, we water the plant. इसके अलावा भी काम होते हैं, वो है शायद कुकिंग। तो कुकिंग को सबको पता ही है कि we cook, right, I cook my food. ये वाला काम हमें बहुत अच्छी तरीके से आता है और जानते भी है कैसे कहते हैं English में। तो ये था नॉर्मली जो भी हमारे daily life household chores है। हम्म, ज़्यादातर मैंने कवर कर ही लिया है, और भी कुछ रह गया हो तो definitely comment down below, I will tell you about that. So आशा करता हूँ कि लेसन में मज़ा आया होगा। डेफिनेटली इसे शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए। Thank you.
Good news for all students, now you can download our Phenomenal Institute app और कोई भी एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपेयर कर सकते हो, चाहे आप कौन से भी बोर्ड से हो, I C S E, C B S E या फिर कोई स्टेट बोर्ड्स, आप सारे ही क्लास के लिए प्रिपेयर कर पाओगे। या फिर कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, हम्म, चाहे वो नीट हो, ए आई ट्रिपल ई हो, जे ई हो, आप सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर पाओगे। सी ए, सी एम ए से लेकर कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम्स, सब की प्रिपरेशन यहाँ पे होगी अब, राइट। बहुत सारे मॉक टेस्ट सीरीज़ हैं, लाइव क्लासेस हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए, पढ़ते रहिए, एंजॉय कीजिए, प्रिपेयर कीजिए, लाइफ में आगे बढ़े।